हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी को सुप्रभात, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। बच्चों, ट्वेल्थ बिजनेस स्टडी में यूनिट फर्स्ट प्रबंध की प्रकृति और महत्व, इसके हम क्वेश्चन बैंक के ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन करने वाले हैं। तो आप सभी को जैसे मालूम ही है कि अभी क्वार्टरली एग्जाम में भी हमारा अधिकांश जो क्वेश्चन थे वो क्वेश्चन बैंक से आए थे और अभी हाफ ईयरली जो होने वाली दिसंबर में उसमें भी इसके आने की संभावना है। इसलिए हम क्वेश्चन बैंक के जितने भी ऑब्जेक्टिव है वो हल करेंगे और उसके बाद में और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो क्वेश्चन हम लेकर आएँगे और वो फाइनल एग्जाम की हम उसमें तैयारी में जुट जाएँगे। अभी हम <clears throat> जितने भी क्वेश्चन बैंक के ऑब्जेक्टिव है यूनिट वाइज उसको करने वाले हैं। तो आज पहली यूनिट जो हमारी प्रबंध की प्रकृति और महत्व है इसके ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन को हल करेंगे, ठीक है। वैसे तो आप लोगों ने व्हाट्सएप पर आप लोगों को स्कूल से जो क्वेश्चन बैंक मिली होगी उसमें सबसे लास्ट में आंसर उसके दिए हैं, लेकिन हम उसको एक्सप्लेन करते जाएँगे और समझते जाएँगे, ठीक है। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है प्रबंध का सार है। तो प्रबंध का सार किसको कहा जाता है? समन्वय को कहा जाता है। समन्वय प्रबंध, कई बार ऐसा कहा जाता है कि समन्वय प्रबंध का कार्य है, लेकिन प्रबंध के जितने भी कार्य हैं उन सभी कार्यों में समन्वय है और इसीलिए समन्वय प्रबंध के सभी कार्यों में शामिल है और इसीलिए उसको प्रबंध का सार कहा जाता है, समन्वय को। प्रबंध क्या है? कला है और विज्ञान दोनों है। फिर प्रबंध का उद्देश्य नहीं है तो प्रबंध किस लिए रखा जाता है या प्रबंध किस लिए किया जाता है? लाभ कमाने के लिए किया जाता है, संगठन का विकास करने के लिए किया जाता है, नीतियां बनाने के लिए किया जाता है। नौकरी देने का काम प्रबंध का नहीं होता, तो प्रबंध का उद्देश्य नहीं है नौकरी देना। निम्न में से कौन सा कार्य प्रबंध का कार्य नहीं है? तो प्रबंध के कौन कौन से कार्य हैं? नियोजन, संगठन, नियुक्तिकरण, निर्देशन और नियंत्रण, ऐसे पांच प्रमुख कार्य हैं। तो निम्न में से कौन सा प्रबंध का कार्य नहीं है? तो नियोजन भी उसका प्रमुख कार्य हो गया, नियुक्तिकरण भी हो गया, नियंत्रण भी हो गया। बचा कौन सा? सहकारिता। ये सहकारिता प्रबंध का कौन सा कार्य है? ये सहायक कार्य है। ये उसका आ, क्या बोलेंगे हम उसको कि ये उसका प्रमुख कार्य नहीं है। प्रबंध के जो प्रमुख कार्य हैं वो केवल पांच हैं। सहकारिता उसका सहायक कार्य है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रबंध के कितने स्तर होते हैं? तो हम सभी को मालूम है प्रबंध के तीन स्तर हैं, उच्च स्तर, मध्य स्तर और निम्न स्तर। तो तीन आंसर आएगा। नीतियां एवं लक्ष्यों का निर्धारण किया जाता है। नीतियां एवं लक्ष्यों को बनाने का काम प्रशासन का होता है, है ना, उसको क्रियान्वित करने का काम प्रबंध का होता है। फिर है निम्नलिखित प्रबंध की विशेषता नहीं है, तो हम ये देखेंगे कि प्रबंध की विशेषता कौन सी है, तो पेशा ये प्रबंध की विशेषता है। सामूहिक प्रयास, प्रबंध एक सामूहिक प्रयास है। प्रबंध एक गतिशील क्रिया है। उद्योग ये प्रबंध की विशेषताओं में नहीं आता। प्रबंध प्रक्रिया का अंतिम कार्य क्या है? अभी मैंने गिनाए थे नियोजन, संगठन, नियुक्तिकरण, निर्देशन और नियंत्रण। तो सबसे लास्ट में क्या आया? नियंत्रण आया। तो ये प्रबंध प्रक्रिया का अंतिम कार्य है। प्रबंध का सहायक कार्य कौन सा है? मुख्य कार्य गिन लो, सहायक कार्य अपने आप बाहर हो जाएगा। नियोजन प्रमुख कार्य है। आ, फिर है नियंत्रण, ये भी प्रमुख कार्य है। अभी जो संप्रेषण है, ये संप्रेषण नियंत्रण का एक तत्व है, है ना। अब यदि हम यहाँ बोलेंगे कि प्रबंध का सहायक कार्य है तो नव प्रवर्तन ये प्रबंध का सहायक कार्य है। संप्रेषण तो क्या है, जो निर्देशन है, निर्देशन जो प्रबंध का प्रमुख कार्य उसका एक तत्व है ये। नियोजन प्रबंध का चरण है, चरण मतलब पहला कार्य, प्रथम कार्य है, तो नियोजन प्रबंध का प्रथम चरण है। क्लियर। अब हम रिक्त स्थानों में चलेंगे। पर्यवेक्षक खालिस्तान प्रबंध में सम्मिलित किए जाते हैं, तो पर्यवेक्षक निम्न स्तरीय प्रबंध में सम्मिलित किए जाते हैं। कौन से प्रबंध में आएंगे? निम्न स्तरीय। फिर है खालिस्तान प्रबंध का प्राथमिक कार्य है, ये भी आप लोगों को मालूम है कि प्रबंध का पहला कार्य कौन सा है? नियोजन है। प्रबंध दूसरों से कार्य कराने की क्या है? कला है। प्रबंध द्वारा पूर्व निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त किया जाता है। प्रबंध के सिद्धांत कैसे होते हैं? सार्वभौमिक होते हैं। खालिस्तान प्रबंध का सार है, अभी ऑब्जेक्टिव में हमने देखा जो समन्वय है ये क्या है? प्रबंध का सार है। विभागीय प्रबंधक मध्य स्तरीय प्रबंध में आते हैं, मध्य स्तरीय प्रबंध। अभिप्रेरण का कार्य खालिस्तान से जुड़ा रहता है, तो अभिप्रेरण ये निर्देशन का तत्व है। अभिप्रेरण, संप्रेषण, पर्यवेक्षण, नियंत्रण, नेतृत्व, ऐसे चार तत्व है निर्देशन के। तो अभिप्रेरण का कार्य निर्देशन से जुड़ा रहता है। प्रबंध का सबसे पहला कार्य नियोजन है।
फिर आधुनिक समय में निर्देशन के स्थान पर नेतृत्व शब्द का प्रयोग किया जाने लगा है। आजकल निर्देशन शब्द कम उपयोग किया जाता है और उसकी जगह नेतृत्व शब्द का उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो ये हमारे हो गए रिक्त स्थान। सही जोड़ी में हम देखेंगे, पहली सही जोड़ी हमारे सामने है, नीति निर्धारण का कार्य किसका होता है? उच्च स्तरीय प्रबंध का होता है। नीतियों का निर्धारण कौन करता है? उच्च स्तरीय प्रबंध करता है। पर्यवेक्षक निम्न स्तरीय प्रबंध को कहते हैं हम। पूर्व प्रशिक्षण, पैसे प्रोफेशन में पूर्व प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है। शीर्ष अनुभव अनुभव संचालक मंडल के पास होता है और लाभार्जन आर्थिक उद्देश्य है प्रबंध का। ठीक है, वेरी सिंपल सही जोड़ी है। दूसरी सही जोड़ी देखेंगे संगठन। संगठन मतलब व्यक्तियों के समूह का प्रबंध करना, ये संगठन का कार्य हो गया। संरचना, संगठन। लक्ष्य उन्मुखी कौन होता है? प्रबंध लक्ष्य उन्मुखी होता है। प्रशासन का काम है नीति बनाना और निर्देशन का काम है अधीनस्थों का पथ प्रदर्शन करना। ठीक है, बहुत ही सरल सरल सही जोड़ियां है कि इनमें से आपको कहीं पर भी मिलेगी तो एक आधी मिले, मिलने वाली है। अब हम सत्य सत्य की तरफ चलते हैं और सत्य सत्य को देख लेते हैं, ट्रू और फॉल्स साथ में समझते हुए जाएंगे। प्रबंध भौतिक शास्त्र और रसायन शास्त्र की तरह पूर्ण विज्ञान है, बिल्कुल गलत है। ये पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट विज्ञान नहीं है। हम बोलते हैं कि प्रबंध कला भी है और विज्ञान भी है। तो जैसे फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, इनमें जो साइंस है वो हंड्रेड परसेंट साइंस होता है। उसके जो फार्मूले हैं, जैसे हम जो एच टू ओ बोलते हैं कि हाइड्रोजन ऑक्सीजन के परमाणुओं को मिला के जो पानी पानी जो बनता है, तो उसी प्रकार से ये प्रबंध में फार्मूले लागू होते हैं, लेकिन हंड्रेड परसेंट उसका जो साइंस का जो फार्मूला लागू होता है ऐसा नहीं चलता है इसमें, और इसीलिए हंड्रेड परसेंट विज्ञान नहीं है, पूर्ण विज्ञान नहीं कहेंगे इसको हम। नियोजन भविष्य के गर्भ में देखने की विधि है, बिल्कुल राइट है। संगठन का दूसरा नाम प्रबंध है, गलत है, क्योंकि संगठन प्रबंध का कार्य है। प्रबंध का लक्ष्य उन्मुखी होता है, बिल्कुल प्रबंध लक्ष्य उन्मुखी होता है। नवाचार प्रबंध का सहायक कार्य है, ये भी सही है। प्रबंध के सिद्धांत सर्वत्र लागू होते हैं, अभी हमने रिक्त स्थान में देखा था सार्वभौमिक होते हैं। सहकारिता प्रबंध का प्रमुख कार्य है, गलत है, क्योंकि ये उसका सहायक कार्य है। समन्वय प्रबंध का सार है, ये भी अभी ऑब्जेक्टिव में देख लिया हमने। समन्वय प्रबंध की सभी क्रियाओं से जुड़ा होता है, बिल्कुल प्रबंध के जितने भी कार्य हैं सभी में समन्वय होता है। प्रबंध कला एवं विज्ञान दोनों है, तो ये भी राइट। ठीक है, तो ये सत्य सत्य हो गए हमारे। अब हम एक वाक्य तक की तरफ चलेंगे। एक वाक्य में सबसे पहला दिया है व्यवस्थित ज्ञान को क्या कहते हैं। तो आप लोगों ने पढ़ा ही होगा विज्ञान, है ना। व्यवस्थित ज्ञान को क्या कहा जाता है? विज्ञान कहा जाता है।
या क्रमबद्ध ज्ञान, व्यवस्थित ज्ञान को विज्ञान कहते हैं। व्यवसाय की नीतियों का निर्धारण कौन करता है? तो व्यवसाय की नीतियों का निर्धारण कौन करता है? प्रशासन के द्वारा किया जाता है। प्रबंध किस प्रकार का प्रयास है? तो प्रबंध एक सामूहिक प्रयास है, ये आपने विशेषताओं में पढ़ा होगा। ज्ञान के व्यवहारिक प्रयोग को हम क्या बोलते हैं? कला। तो आपके पास जो ज्ञान है उसको जब आप व्यवहार में ले आओगे वो कला हो जाता है। सौदेबाजी प्रबंध का कौन सा कार्य है? तो सौदेबाजी प्रबंध का सहायक कार्य है। नियुक्तिकरण प्रबंध का कौन सा कार्य है? तो नियुक्तिकरण प्रबंध का प्रमुख कार्य कहलाता है। प्रबंध के निचले स्तर को क्या कहते हैं? तो प्रबंध के निचले स्तर को प्रथम श्रेणी प्रबंध कहते हैं या फिर पर्यवेक्षकीय प्रबंध भी बोलते हैं। पर्यवेक्षकीय, पर्यवेक्षकीय प्रबंध, ठीक है। फिर है समन्वय से संस्था को कौन सा लाभ प्राप्त होना संभव होता है? तो सिनर्जी लाभ प्राप्त होने लग जाता है। समन्वय से सिनर्जी लाभ प्राप्त होता है, क्योंकि कोऑर्डिनेशन जितना ज्यादा होगा उतना ज्यादा फायदा होता है। विपणन प्रबंध का कौन सा स्तर है? विपणन प्रबंध प्रबंध का मध्य स्तर है, क्योंकि जितने भी विभागीय प्रबंध होते हैं वो मध्य स्तरीय प्रबंध में आते हैं। व्यवसाय जिसमें विशिष्ट ज्ञान की आवश्यकता होती है, तो प्रोफेशन, पेशा, पेशे में विशिष्ट ज्ञान की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो ये थे हमारे फर्स्ट यूनिट के ऑब्जेक्टिव। इनको आप बार-बार देखिए, ये केवल हाफ ईयरली के लिए नहीं, आप लोगों को प्री बोर्ड फाइनल एग्जाम में भी ज़रूरत पड़ेगी। और इन वीडियो को आप कितनी बार भी, कई बार भी दे सकते हैं। टोटली हमारा कंटेंट फ्री है। इससे रिलेटेड जितने भी पीडीएफ नोट्स हैं, Chouhan Academy KNW का जो प्ले स्टोर पर ऐप है, आप वहां से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं और देख भी सकते हैं, ठीक है। अगले वीडियो के लिए फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।